साथियों आप सबका स्वागत है और मेरे लिए खुछी की बात है कि अपने देश को उत्सां से भी उत्सां से भर दिया और देश वाच्य हो गए है सारी आशा पेक्षाओं को अपने जीत दिया है मेरी तरफ से बहुत बहुत बढ़ा है आपको आम तो पर मैं देज़ रात दक्तर में काम करता रहता हूं तो इस बार मैं पीवी चल रहा है और भाई भी चल रहते हैं तो ध्याद केदरी दिवाना जा भाई मैं लेकिन आपनों दोने शांदार अपने कि टीम स्विरीट को भी दिखाया है अपनी टालेंट को भी दिखाया है और पेशंस नजा रहा था मैं देख रहा था कि पेशंस ना सो हरवड़ी नहीं थी बड़ा आत्म इश्वास से भरा हुआ अपनों को का तो बहुत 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 बढ़ाया चाहती है पहले तो मैं शुक्रिया कहना चाहता हूं आपका कि आपने हमें मौका दिया आपको आपके साथ मिलने का और आपने जब हम नमेंबर में अमदबाद में हम वो मैं चाह रहे थे तो वहां पे भी आप आये थे जमामाना मैं इतना अच्छा नहीं था तो हमें बहुत खुशी हुई कि आज हम आपको इस खुशी के मौके पे भी मिल सकते हैं मैं सिर्फ ये काऊंगा कि जो रोहेत और इन सब लड़कों ने बहुत जो फाइटिंग स्पिरेट दिखाई है जो नेवर से डाय आटिटूड दिखाई है बहुत मैचेज में फाइनल में जाके भी वो बहुत मतलब इन लड़कों का बहुत क्रेडेट है इसमें बहुत महनत क है इन लड़कों ने बड़ी खुशी की बात है कि जो इन लड़कों ने इंस्पाइर किया है जो यंग जनरेशन आएगी यह लड़के भी इंस्पाइर हुए हैं 2011 का जो विक्क्री थी उसको देखके बड़े हुए हैं काफी यह लड़के तो अभी इन लड़कों ने परफ करना चाहता हूँ बदाई को आप लोगों है भई इस देश के नवजवानों को आप बहुत कुछ आगने आवले दे सकते हैं विटरी तर दिये हैं लेकिन आप उनको बहुत इंस्पायर कर सकते हैं हर छोटी-छोटी चीज में आप देश के लोगों को गाइड कर सकते हैं आप हर्याना का कोई भी वेक्ती हो वो हर हालत में खुछ लेता है वो हर चीज में खुछ ही डूटता है रोहत मैं इस पल के पीछे आपका मन को जानना शाथ हूँ जमीन कोई भी हो मिट्टी कहीं भी हो लेकिन क्रिकेट का जिंदगी ही पीछ पे होती है और आपने क्रिकेट की जिंदगी है उसको चुमा कि ये वो हिंदुस्तानी ही कर सकता है जहां पर हमें वो विक्ट्री मिली उसका मुझे बस एक पल जो था वो हमेशा याद रखना था और वो चकना था बस क्योंकि उस पिछ पर हम खेलके उस पिछ पर जीते क्योंकि हमने सब लोगों ने उस चीज का इतना वेट किया इतना मेहनत किया बहुत बार हमारे पास बिल्कुल पास में आया था वर्ल्ल कप बढ़ हम आगे नहीं जा सके लेकिन इस बार सब लोगों के वज़े से हम उस चीज को आसिल कर सके तो वो पिछ मेरे लिए बहुत मतलब यह था कि उस पिछ पे हमने वो जो भी हमने किया उस पिछ पे गया तो इसलिए वो बस उस मोमेंट पे वो हो गया मेरे से हम लोगों ने पूरे टीम ने इस चीज के लिए इतना मेहनत किया था और वो मेहनत हमारी रंग लाई उस दिन हर देश में से मार्क किया होगा लेकिन रोहित मैंने दो एक्स्ट्रीम चीजे देखी इसमें मुझे इमोसंस न जा रहा रहा था और जब तुम टॉफी लेने जा रहे थे जो नृत्य होता है सर उसके पीछे यह था कि जैसे हम सब के लिए इतना बड़ा मुमेंट था वो और हम सब लोग इस चीज़ का इतने साल से इंतजार कर रहे थे तो मुझे लड़कों ने बोला कि आप सिव ऐसे ही मत जाना चलकर कुछ अलग करना तो यह चैल का एडिया था क्या चेहल और कुलदीप चेहल और कुलदीप अच्छा आपके यह रीकवरी की आत्रा कठीन है प्लेयर के नाते तो साइद पुरान यापके अमानत थी उसको आपने आगे कर लिया लेकि ऐसे समय कोई वेक्ती रीकवरी करें यह क्योंकि आपनों समय काफी पोस्ट भी गिये थे कि आज आपने इतना कर लिया आज इतना कर लिया तो मुझे मुझे हमारी साथ ही बताते थे तैंक यू पहले कि आपने हम सब को यह बलाया इसकी पीज़े ज़र नॉर्मल थौट था यह क्योंकि एक डेड़ साल पहले मेरे एक्सिज़ेंट हो गया था तो काफी टफ टाइम चल रहा था वो मेरे को याद एक बहुत ज़ादा क्योंकि आपका कॉल आया था सर मेरे ममी को तो बहुत ज़ादा दिमाग में बहुत सारी चीज़े चल रही थी बट जब आपको कॉल आया ममी न सब्सक्राइब किसी और के लिनी बट अपने आपको प्रूफ करना है नहीं वाबर डेडिगेट करके किया नहीं वापस इंटरनाशनल क्रिकेट खेलना है और इंडिया को चिताने को देखना है तो जब आपका रिकवरी चल रहा था आप से माई से बात किया तो मैं पहले डॉक्टर से चल्च मा क्या आत्मिश्वास को ऐसा लग रहा था जब मैं उनसे बात कर रहा था मेरा परिच्चे तो नहीं था कर भी मिला तो नहीं था लेकिन ऐसा लग रहा है जैसे वो मुझे आसवास दे रही है तो मुझे लगा कि जिसको ऐसी मा मिली है वो कभी विफल नहीं जाएगा यह मेरा मन में विचारा आया था उसे समय आया था और आपने करके दिखाया जी और सबसे बड़ा मुझे जिलागा थे मैंने आपसे बात किया किसी का दोस नहीं है मेरा दोस है यह बहुत बड़ी बात है जी गरना कोई भी बहाना निकालता गड़ा था डिकना था आपने ऐसा नहीं किया यह मेरी कलती थी शायद यह आपका जीवन के प्रति जो ओपननेस है और मैं छोटी-छोटी चीज़ों को अबजोर करता हूं दोस्त और हर्स किसे से शीखता हूं मैं साथ बताता हूं आपका जीवन देश के पेशन्स इन जनरल और प्लेयर्स इन पर्टिकुलर बेपका बड़ी इंस्पिरिशन लेंगी जी और मैं जानता हूं जो विकेट के पर होते हैं उनकी जो कोचिंग होती है कितरी कटी होती है गंटों तक अगुठे पकड़ा के गड़ा रखने दे थे लेकिन आपने उसी लड़ाई को जीता है जो बहुत बड़ा काम किया जी बदाई आपको उतार चड़ाव आते हैं लेकिन एक जो लंबी तपस्या होती है वो समय पर काम आती है आपने खेल में जो तपस्या की है वो जरुवत पढ़ने पर उसने अपना रंग भी खेरा फिरायर बताईए इस बार की लड़ाई तो आप उतार चड़ाव नहीं रही आपकी पहले तो बहुत-बहुत शुक्री आपका कि आपने हम सब को यहां बुलाया और ये दिन मेरे लिए बहुत हमेशा मेरे जहन में रहेगा क्योंकि ये पूरे टूर्णामिन में मैं वो कॉंट्रिवूशन नहीं कर पाया जो मैं करना चाहता था और एक समय पे मैंने रहूल भाई को भी बोला कि मैंने अपने आपको और टीम को दोनों को नयाई नहीं दिया अभी तक तो इन्होंने मुझे बोला कि जब सिच्वेशन आईगी तो मुझे बरोसा है कि तुम परफॉर्म करो गया तो यह conversation हमारी हुई थी और जब हम खेलने भी गए तो मैंने पहले ही रोईत को बोला क्योंकि मेरा जैसे tournament गया था मुझे इतना confidence नहीं था अंदर जब मैं खेलने जा रहा था कि वैसी batting हो सकी कि जैसी मैं करना चाहता हूँ तो जब हम खेलने गए मुझे पहले चार बॉलों में तीन चौके मिले तो मैंने इसको जाके बोला मैंने का यार यह क्या गेम है यह मतलब एक दिन ऐसे लगता है एक रन नहीं बनेगा और एक दिन आप जाते हैं और सब कुछ होने लगता है तो तो हाँ पर मुझे फील हुआ कि और इस्पेशली जब हमारी विक्टे गिर गई कि वो सिच्वेशन मुझे अपने आपको सरेंडर करना है टीम के लिए क्या जरूरी है इस समय पे सिरफ वो ही मेरे फोकस में था और मुझे ऐसा फील हुआ कि वो मुझे उस जोन में डाला गया अब वो मैं किस वज़े से डाला गया वो एक्स्पेशली करना मुश्किल है बट मुझे ऐसा फील हुआ कि बिलकुल मैं उस मोमेंट में बंद गया और बाद में मुझे समझ आया कि जो चीज होनी होती है वो किसी भी तरीके से होती है, तो यह होना ही था मेरे साथ, टीम के साथ, अगर आप मैच भी देखें, जिस तरीके से मैच जीते एंड में, जो सिचुएशन थी, हम लोगों ने एक एक बॉल को जिया एंड में, जहांसे मैच पल्टा और हमारे अंदर क्या चल रहा था वो हम एक्स्प्लेइन नहीं कर सकते एक एक बॉल में की मैच यहां जा रहा है वहां जा रहा है एक समय पर उम्मीद छूट चूगी थी उसके बाद हर्दिंग ने विकेट लिया उसके बाद एक एक बॉल करके एक एक बॉल करके वो एनरजी फिर बनी तो मुझे खुशी इस बात की कि मैं इतने बड़े दिन में कॉंट्रिब्यूट कर पाया टीम के लिए एक मुश्किल समय के बाद और वो पूरा दिन जैसे गया हमारा और जिस तरीके से हम जीते हैं मैंने बुला वो मैं कभी नहीं बुला पाऊंगा अपनी जिन्दिगी में तो मुझे बस खुशी थी कि मैं टीम को उस जगह तक ले जा पाया जहां से हम मैच को जीतने की कोशिश कर सकते हैं यह सब को लग रहा था विजार के कि टोटल आपका 75 और बाद में एकनम 76 तो कभी कभार यह पल होती है जिए जब सब लोग कहते हैं तुम भी कर लोगे वो भी करा करते हैं ड्राविंग स्पोर्स बन जाता है लेकिन परिवार से में जिए क्या रिएक्शन आया होगा है जब पच्छतर में दबे रहते थे थे च्छी बात यह थी सर यहां टाइम का डिफरेंस जादा है तो परिवार से जादा बात नहीं मेरी ममी जादा टेंशन ले लेती है पर एक ही मतलब जो भी मैं करने की कोशिश कर रहा था वो हो नहीं पा रहा था तो मुझे यही लगा कि जब आप अपनी तरफ से इतनी और आ तो वो कहीं नहीं आपका अंकार उपर आ जाता है तो फिर खेल आपस दूर चला जाता है तो वो ही छोड़ने की जलूरत थी और जैसे मैंने का कि गेम की सिच्वेशन ही ऐसी बन गई कि मेरे लिए जगा ही नहीं थी अपने अंकार को उपर रखने की वो पीछे रखना ही प पाजी नहीं सर मैं जब भी इंडिया के लिए बोलिंग करता हूं तो बहुत क्रूशिल स्टेजिस पे बोलिंग करता हूं चाहे नया बॉल हो या इडली था जाता होगा है मैं नहीं नहीं कवे भी सिचुएशन टफ होती है तो मेरे को सिचुएशन में बोलिंग करनी होती है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जब मैं टीम की मदद कर पाता हूं और कोई भी टफ सिचुएशन से मैच अगर निकाल पाता हूँ तो मुझे बहुत confidence मिलता है और आगे जाते हुए भी वह मैं confidence को carry करता हूँ और especially ये tournament में बहुत सारी situations ऐसी आई जहां मुझे tough overs डालनी थी और मैं team को help कर पाया और match जिता पाया जितना मैंने cricket को देखा है हमेशा जाएक कि 90 के बाद कितना ही victory का mood हो सब कुछ हो फिर भी जो batsman होता है वो थोड़ा serious हो जाता है 90 के बाद वो वैसा ही last over हो hard जित एक ball के सारे हो कितना बड़ा तना होता होगा ऐसे मैं उन सबय कैसे आप समालते हैं अपने आपको गर मैं सोचूँगा कि हार जाएंगे या मैं को match में कुछ extra करना है तो मैं शायद गलती कर दूँगा या nervous हो जाँगा या crowd को देखूँ या nervous होनके दूसरे लोगों को देखूँ तो शायद मिरसे गलती हो सकती है तो मैं उस time focus करता हूँ अपने आपके बारे में सोचूँगे मैं क्या कर सकता हूँ और जब मैंने पहले अच्छा किया है तो मैंने क्या किया है जब मैंने टीम को help कर पाया हूँ तो वो सब चीज़े याद करने की कोशिश करता हूँ नहीं सर, वेस्ट इंडीज में तो इडली पराटे कुछ भी नहीं मिल रहे थे, जो मिल रहे थे उससे ही काम चला रहे थे हम लोग, पर बहुत अच्छा सिनारियो रहा, बहुत बैक-to-back हम ट्रावल भी कर रहे थे, तो ऐसे टीम बहुत अच्छा टॉर्णूमेंट गया, फर प्राइड कर सो, घर वह होता है समगो, उस ताइम पर पूरा छे महीने ऐसे लगे के पुरे छे महीने मेरे जो गये हैं, वो वापिस आये कैस क्या हुआ, क्या नहीं हुआ और मैं बहुत कंट्रोल किया, लेकिन आज जो छे महीने गुजरे पूरे तरीके से चालू हुआ, औ और देखे उपर वाले की क्रिपा देखे के मौका भी कैसा मिला आखरी ओर में ऐसा एक सिचुमेशन जहां मैं इमेजिन नहीं कर पाया और आमिन बस क्या बताओ, आम स्पीछलेट हार देख बताईए फर्स्ट फर जो थैंक यू बुलाने के लिए हमें और आम आम वो जो इंटेव्यू के टाइम जो मैं बोला था वो उसलिए था क्योंकि छे महीने थोड़े काफी एंटेटेनिंग रहे हैं मेरे लिए काफी उतार चड़ाओं के साथ रहे हैं जहां ग्राउंड पे गया हूं औ पब्लिक ने बूइंग किया है और बहुत सारी चीजे गई और हमेशा मैंने माना था कि मैं जवाब अगर दूँगा तो मैं खेल से दूँगा कभी अपने जवाब से नहीं दूँगा और या उस टाइम भी स्पीचलिस पर भी भी स्पीचलिस हूं क्योंकि जो बोलते ना आप हमेशा जगड़ते रहते हैं मैं लाइफ में हमेशा मानता था कि आप बैटल में लड़ते रहें कभी भी ग्राउंड छोड़के ना जाए क्योंकि यह मुश्किल भी यही दिखाता है और सक्सेस भी यही दिखाता है सो बिलीव किया सर के रहेंगे महनत करेंगे और सब तीम प्लियर्स का सबका कैप्टन कोच सबका सपोर्ट बहुत बढ़िया था और बस प्रिपेरेशन किया और तैयारी किया और उपर वारे तक दिर भी ऐसी दिए गया है लास्ट ओर में मौका मिला सबका है खो गया सर, सर वो मुमेंट पे बस यही था कि कैसे भी करके बॉल, पहले यह नहीं सोचा था कि कैच पकड लूँगा यह नहीं पकडूँगा यह दिया कि बॉल धकल दूँगा अंदर, एक रन हो, दो रन हो, ज्यादा से ज्यादा क्योंकि हवा भी वैसे चल रही थे, और एक तो फिर देखा, रोईत भाई बहुत दूर थे उस टाइम पे, और उड़ाया और आगया हाथ में, बट यह चीज हमने बहुत प्रैक्टिस करी हुई है पहले से, एक चीज के बारे में मैंने सोचा था कि, बैटिंग तो मैं करता ही हो खाली, लेकिन वो खतम होने के बाद, और किस चीज में मैं कॉंट्रिब्यूट कर सकता हूँ टीम को, फिल्डिंग में और किसी और यह भी प्रैक्टिस हो जाते हैं आपकी, कि जिस में बार बोल गया है, फिर सिर को दुबारा लेना, पैच करना, सूरिया ने तो एक सो कितना कह रहा है, एक सो पचास, एक सो साथ आप ऐसे कैचेज पहले लिए हैं प्रैक्टिस में, तोटल मतलब सर टॉर्नमेंट के स्टार्ट से और पीछे आईपल से जब आ रहा था था बहुत सारा ऐसा कैचेज पकड़ा था तो, बट पता नहीं था कि बगवान ऐसा मौका देगा ऐसे टाइम पर पकड़ने के लिए बट ऐसे प्रैक्टिस की हुई थी पहले से, इसलिए वो सिचुएशन में थोड़ा इतना काम था और पता था कि ऐसे सिचुएशन पहले आ चुकी है, बट कोई पीछे स्टैंड में बैठा नहीं रहे था हो टाइम पर इस टाइम पर ज्यादा लोग बैठे थे, बट बहु असमें से पूरी परस्तिती पलड जाए ये गटना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात बन जाती है, और आपकी जिंद्गी के साथ ही जुड़ गई, तो आप तो बहुत बहुत लखी इनसान हो यार, एक और स्टार लग गया सर, अच्छा लग रहे है, बहुत बताई तो ब्राब याने दिल को छूने वाला जवाब है इनके पिता जी गा, उन्होंने का देखे, पहले देश बाद में बेटा, ये बहुत बड़ी बात है जी हार दिश, बताईए ज़र थैंक यू पहले तो आपने मौका दिया हमें आपसे मिलने का और उसके बाद क्रिकेट को ले के बहुत बढ़िया फिलिंग है ज़र, बहुत अच्छा लग रहा है के ये टोर्नमेंट हम जीते हैं और बॉलिंग में मैंने पहले भी जैसे बताया के बован च सीजि बाई अउच्छ जब स्कूल में खेलता था तब एक बार मजह साध़ उसको प्राइस देने कम मेरा खुद तो खेल की दुनिया सा रहा नहीं कि मैं खेल जिगत में कुछ भी अगर हल चल होती है तो मेरा मन के सार लग जाता है एक वह काच में यही था उनके पार्टनर्शिप बनी होई थी पहले ओवर में विकेट गीरा था उसके बाद गीरा नहीं था और जब कुल दीब बार्ट डाल रहा था तो मैंच इस तरफ खड़ा था उस तरफ भी हवाच नहीं था तो अवाच भी नहीं था था तो कि अपर व चल रही थी तो मैं खड़ा था और उसने जब शॉट मारा तो मुझे लगा कि easy catch हो रहा है बेट वो हवा के साथ इतना तेज जाने लगा तो मैं पहले सोच रहा था मैं left hand में पकड़ूंगा लेकिन जब ball गया तो मैं लगा ये तो right hand पे जा रहा है तो फिर jump मैंने मारा उस टाइम पे मुझे कि तब मुझे realize हुआ कि हाथ में पकड़ लिया है मैंने और I think most of the time दस में से नौ बार छुट जाते ही है ऐसे कैश बैट लखी था कि World Cup में इस टाइम पे जब टीम को जोरूरत थी तब वो catch पकड़ लिया मैंने तो हम उनका दूद काम कर रहा है अच्छा पिर है और नडिया टब टब अच्छा आने की थोड़ी निकरती एकसर को डुप्राद कर आप लिए बेब बास प्राइब कन्यावेरी लग्रोस्ट पराइब। प्राइबुट प्राइब। अबाइबुट प्राइबु अज्यक्ट झालिक झाल ग्याबटी जबेवरी विता जे यूब। यूविधव चालि को बाइब। कुल दिप का है कि देश दिप का है सब्सक्राइब के लिए सारे मैच बहुत अच्छे लगते खिलने में बहुत मज़ा भी आदा बहुत प्राउड भी फिल करता हूँ एक अबुने सब्सक्राइब करते हैं लोगल से जिरा नहय करता हुँ है मेरा रोल भी वैसे ही तुए प्लान और में करते ही कि विकेट नगालू में मिडलोऑर में तो क हमेशा कोशिश ख़रता हूँ कि मिलब्लॉपर विकेट निकालू और फास बहुत अच्छे स्टार्ट देरेते हैं, एक दो विकेट निकाल देते हैं तो तोड़ा एजी हो जाता है मिडलोवन बॉलिंग करना काफी अच्छा रगता है, बहुत अच्छा फील्ड कर रहा हूँ, तीन वर्ड कप खेल चुका हूँ और ये अच्छा मौका था ट्रॉफी उठाया तो बहुत खुशी हो रही था तो कुल्तिव तुम तुमारी ये हिम्मत कैसे हुई कि तुम कैप्टन को नचा रहे हो कैपटन को मैंइन चाहाँ, अरे सर्वावोत भई जया बता, मैने को बोला था कि ये करने के लिए outsider ने कि कुछ करते हैं आ तो में इन कोई बता इसकार सकते, फ siguiसे मैंने बताया था वसा किया नहीं उन कर सकते है . Just, जिकायत है सबसे दिस्पैच्च किया है एक और फोर अर्शातक रोइच शर्मा के नाम रोइच शर्मा कमाल है भाया सिंगल मिलेगा अर्शातक उनिस गेंदो में है कप्ताल लीडिंग फ्रॉंड याले क्या ताल एक और छिया जाहे कप्तान एडन माकरम क्रोव सबर्दास कैच रिशब से दोजार साथ में सबसे छोट हुआ खिलाडी और दोजार चोविस में विजैई टीम के कैप्टन क्या अनुफो करते हैं कि सच बूलों तो जब दोजार साथ में मैं पहली बार टीम में आया था और एक टूर हमने आयरलेंड में किया था जब जहां पर राउल भाई कैप्टन थे फिर उसके बाद हम सीधा आप साउट अफरीका चले गए वर्ल्ड कॉप के लिए तो वहां पर वर्ल्ड कॉप जी रास्ते में थे हमें एरपोर्ट से वांकडे स्टीडियम जाने के लिए पाच घंटा लगा तो दो तीन दिन के बाद मैंने रियलाईज किया कि वर्ल कॉप जीतना काफी आसान है लेकिन उसके बाद उसके बाद वर्ल कॉप आते गए बहुत बार हम पास पहुचे बड़ जीत नहीं पाए ये वर्ल कॉप में एक चीज़ बड़े कॉन्फिडेंट से बोल सकता हूं कि लोगों में काफी डेस्परेशन और बहुत हंगर जब हम यहां से वेस्ट इंडीज गए काफी मुश्किले थी वहां पे जब हम नियॉक में पहली बार क्रिकेट हो रहा था कभी क्रिकेट वहां पर हुआ नहीं था प्रैक्टिस करने के लिए ग्राउन अच्छी नहीं थे लेकिन किसी भी लड़कों का उस चीज में ध्यान नहीं था बस एक ही चीज में ध्यान था कि हम बाबिडाउस में फाइनल कैसे खिलेंगे तो उससे मतलब ऐसे टीम को कैप्टेंशी करना भी काफी अच्छा लगता है कि सबका गोल एक है कि कैसे जीतना है और जब हम देखते हैं कि लोगों के चेहरे पे इतनी मुस्कुराट है और लोग इंजोई कर रहे हैं एक दूसरे के साथ रात रात तक सडकों में घूम रहे हैं इंडिया का फ्लैग लेकर तो काफी अच्छा लगता है और हम यह जो ग्रूप है यहां पर इनका हमारा एम यही है कि हम नेक्स जनरेशन को कैसे इंस्पायर करते जाए जैसे जब रावल भाई और सचिन टेंडूलकर और सोरोग गांगुली लक्षमन यह लोग सब खेलते थे तो हम सब उनको देखते थे तो उन्होंने हम सारे लड़कों को इंस्पायर किया है बट हमारा भी एक रिस्मोंसिबिलिटी है कि जो आगे वाले जनरेशन आएंगे उनको हम कैस यह तो एक्षली लड़के बता सकते हैं सब मैच जितना और इसमार तो आपका कुनबा भी बड़ा था कई नए नए देश जूड़ रहे हैं अब और क्रिकेट में यह पास सही है कि जो खेलता है वो इतनी महनत करके आता है तो उसको साथ अंदाज नहीं आता है कि मैंने इत देश पर तो प्रभाव होता है लेकिन भारत की क्रिकेट की विशेस्ता है भारत की क्रिकेट की यात्रा बड़ी सफल रही है उसने अब और खेलों में भी इंस्पिरेशन का काम करना शुरू किया है और खेल के लोग भी सोते हैं क्रिकेट में हो सकता है यहां क्यों नहीं हो है वही स्पिरिट पैदा करना है कि दुनिया में हम जंडा घार के आएंगे और मैं देख रहा हूँ आज बेश में और छोटे-छोटे गाउं से टालेंट मिल रही है यह टीर टू टीर थी से टालेंट मिल रही है पहले तो बड़े शहर बड़ी कलब महीं से आते थे अब ऐसा परनाम हमें लंबे अर्शे थर मिलता है अफगानिस्तान के मिश्टर का बयान था तो बड़ा इंटरस्टिंग बयान था उनको साथ आफ्रिकर के साथ लास्ट में खेलने का मुखा मिला यह आत्रा उनके लिए बहुत बड़ी सबलता कि आत्रा थी लेकिन उन्होंना क्रेड भारत को दी बले अफगानिस्तान के क्रिकेट टीम का यह जो प्रगति है उसका अगर क्रेडिट किसको जाता है तो भारत के लोगों ने हमारी बच्छों को तयार किया उसके कार्व गया है I think like we always say it's not about the runs, it's not about the wickets, you'll never remember your career but you'll remember moments like this आप लोगों ने राहूल को 20 साल चोटा कर दिया है नहीं श्रे इन लड़कों को जाता है क्योंकि हम लोग, मैं always कहता हूँ कि हम मैं player रह चुका हूँ और मैं coach भी रह चुका हूँ, हम सिर्फ इन लड़कों को support कर सकते हैं मैं इस पूरी tournament में मैंने एक run भी नहीं किया, बनाया है, एक wicket भी नहीं ली, एक catch भी नहीं ली, हम सिर्फ support कर सकते हैं और सिर्फ मैंने, हमारी जो पूरी team होती है, एक support staff की team होती है, हमारे जो दूसरे coaches होते हैं, हमारे बहुत अरिक्रिक support staff की जो team होती है, मेरा यह मानना है कि वो बहुत मेहनत करते हैं, वो काम करते हैं, और हम सिर्फ इन लड़कों को support कर सकते हैं, जो pressure का situation होती है, run बनाने हैं, विराट को या गुमरा को, या रातिक को, या रोहित को, या सब लोगों को यहाँ पर यह लोग करते हैं, तो हम इनको इनको सिर्फ support कर सकते हैं, इनको जो चाहिए उनको, हम यह दे सकते हैं उनको, और पूर अश्रेन लोगों को जाता है, उन्होंने ऐसा खुशी का मौका मुझे दिया, एक एक ऐसा इतनी experience बहुत अच्छी experience जो दी है तो मैं सिर्फ ये भी कहना चाहूंगा कि हमारी जो इस tournament में जो team spirit बहुत अच्छी थी तो इस team में ऐसे 11 जो लड़के खेले थे इसमें चार लड़के बाहर भी बैठे थे इसमें मुहमद सिराज ने पहले तीन मैच खेले थे USA में हम लोग fast bowler extra खेल रहे थे तो उन्होंने सिर्फ तीन मैच खेले इस tournament में और तीन ऐसे लड़के थे हमारे team में जन्होंने एक भी मैच नहीं खेला संजू ने एक भी मैच नहीं खेला यूजी चैल को एक भी मैच खेलने को नहीं मिला पर उनकी जो spirit थी उनकी जो उच्सा था बाहर देखके कभी ऐसा नहीं का मूँ उन्होंने नीचे नहीं किया और वो बहुत हमारी लिए और हमारी team के लिए एक बहुत important चीज थी और एक बहुत important चीज होती है जब आप ऐसे tournaments केलते हैं कि जो बाहर बैटे हुए लड़के होते हैं उनकी जो क्या attitude होती है उनकी जो spirit होती है तो मैं उनको भी बहुत दाद देल नहीं मुझे अच्छा लगा कि एक coach के नाते पूरी team की तरव आपका ध्यान होना और ये जो भी सुनेगा उसको लगेगा कि भई हो सकता है कुछ लोग मैदान में हमने देखे नहीं है लेकिन वो भी मैदान में रंग भर देते हैं मैदान को जोड देते हैं और cricket में हमने देखा है हर किसी का कोई कोई contribution होता ही होता है इतना बड़ा टीम स्पिरिट की जरुद होती है तब जाके होता है लेकिन राहूल मैं जुरूर जानना चाहूंगा अब 28 में USA में जब Olympic होगा तो cricket को अब Olympic में already स्थान मिल चुका है और मुझे लगता है कि World Cup से ज़्यादा अब उस तरफ लोगों का ध्यान रहेगा अगर भारत सरकार as such cricket board as such या थोड़ा आप लोग mind apply करके Olympic की तैयारी के मतलब क्या होता है कैसे करना होता है उस पर थोड़ा seriously सोचना है तो आपका क्या reaction रहेगा ज़रूर मोधी जी ये Olympic में खेलना एक क्रिकेटर्स के लिए एक वो मोका मिलता नहीं हमको क्योंकि Olympics में क्रिकेट इस बार फर्स टाइम आएगा है 2028 में तो मेरे ख्याद से बहुत एक बड़ी चीज होगी देश के लिए भी और क्रिकेट बोर्ड के लिए क्रिकेटर्स के लिए कि उस टॉर्नमेंट में बहुत अच्छा करना है और एक जो दूसरे जैसे आपने पहले भी कहा दूसरे जो स्पोर्ट्स है उनके साथ रहना क्योंकि उन स्पोर्ट्स में भी कितने बहतरीन खिलाडी है कितने हमारे देश को गर्व लाते हैं और यह जो ओलम्पिक्स इतनी मतलब बड़ी इवेंट है उसमें क्रिकेट का रहना क्रिकेट की लिए गर्व की बात है और मेरे पूरी उम्मीद है कि जो भी होंगे बोर्ड में उस टाइम में हमारी जो बीसी से होंगे वो पूरी तैयारी उस टाइमेंट के लिए करेगी होपफुली मेरे पूरी उम्मीद है इस टीम में से तो काफी लड़के होंगी होंगे उसमें मुझे पूरी उम्मीद है काफी यंग लड़के हैं जैसे रोध है विकाट है 28 तक तो बहुत लोग होंगे कर दो झाल कर तो बोड़ खारा तक मुझे डिजा हुट पोड़ को फंगा हुट जा झाल मैं तेख सकता हूं कि कि चायद कुछ लोगों को विजय के जो हर्ष के आंसू है वो जब देखते हैं तब पता चलता है कि पराजय के पल कितने कठीन गए होगी पराजय के पल उस माहुल में लोग स्फिल नहीं के पाते हैं वो कितनी बेदना जेलता है एक प्लेयर कि इतनी तपस्या करके ही आया होता है और एक कदम के लिए रह जाता है और जब वो विजय प्राप्त करता है उसकी खुशी से पता चलता है कि वो पराजय की पल कितनी कठीन गई हुए मैंने उस दिन इन सब पो देखा था कि मैं खुद पील करता था कि और विश्वास भी था कि और कम कर जाएंगे और मुझे लग रहा है कि आज आपने वो करके दिखाया है बहुत बहुत बदाएंगे बात रहे हैं आप लोगा टीं आपना है कर आँ कौ रह आई कर दो कर दो कर दो कर दो हिसने समसे हこうome थैसे कि बाधे नहीं कि अधिक चर्ड़रे कि शर ख म अ दये तरन चानी के अ कर दो कर दो कर दो दो